Hello students, good morning. Welcome back to all of you in the online class of social study. Students, अपना जो कॉन्टेम्परेरी वर्ल्ड का जो डेमोक्रेसी थी उसका जो चैप्टर था वो कंप्लीट हो चुका था। नेक्स्ट जो अपना चैप्टर है वो है Electoral Politics. तो जो चुनावी राजनीति है उसका जो अपना लेसन है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं। उसमें फर्स्ट में वाई इलेक्शन, देखिए इलेक्शन क्यों ज़रूरी है उसके लिए एक पैराग्राफ दिया है, वो दिया है assembly election in Haryana. Haryana के अंदर जो असेंबली इलेक्शन थे उसका एक पैराग्राफ दिया, देखिए हम उसके स्टडी करते हैं। नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे why do we need elections, के हमें इलेक्शंस की आवश्यकता क्यों है। तो देखिए असेंबली इलेक्शन इन हरियाणा, देखिए the time is after midnight, एक पैराग्राफ है कि मध्य रात्रि के बाद का समय था। An expectant crowd sitting for the past five hours in a chowk of the town is waiting for its leader, कि एक आशान्वित जो भीड़ थी, आशा से भरी हुई लोगों की जो भीड़ थी, वो एक कस्बे के चौक में बैठी थी और अपने नेता का इंतजार कर रही थी, लीडर टू कम, उनका नेता आने वाला था। जनरली हम देखते हैं जैसे जो लीडर आते हैं तो उसका हम इंतज़ार करते हैं, उसको हम वेट करते हैं असेंबल होकर के। The organiser assure and reassure the crowd that he would be here any moment. जो ऑर्गेनाइजर्स थे, जो संगठन को ऑर्गेनाइज कर रहे थे, वो बार-बार उस क्राउड को आश्वस्त कर रहे थे कि आपका जो लीडर है वो किसी भी क्षण यहाँ पहुँच सकता है। The hopes that he has come, कि उनके उसके जो आने की आशा है वो किसी भी क्षण है। तो भीड़ करती, भीड़ है वो क्या करती है, उठ जाती है जैसे उसके आने की आशा होती है। The leader is mister Devilal, जो लीडर आने वाला था वो कौन था, मिस्टर देवीलाल था। चीफ ऑफ हरियाणा संघर्ष समिति, हरियाणा संघर्ष समिति जो थी उसका चीफ था, मुखिया था। Who was to address a meeting in Karnal on Tuesday night, कि ट्यूसडे की नाइट को वो करनाल के अंदर एक जो मीटिंग थी उसमें एड्रेस करने वाला था, भीड़ को संबोधित करने वाला था। The 76 years old leader, उस समय देवीलाल की जो एज थी वो 76 वर्ष थी। Is a very busy man these days, चुनाव का समय था तो उन दिनों देवीलाल बड़े व्यस्त थे।
His day start at eight A M, उसका जो डे है वो सुबह आठ बजे से स्टार्ट होता and ends after eleven P M, और जो इलेवन पी एम के बाद उसका जो रूटीन था वो समाप्त होता। He had already addressed nine election meetings since morning. जब तक वो करनाल पहुँच रहे थे उस समय तक वो नौ इलेक्शन जो मीटिंग्स हैं उनको क्या कर चुके थे, एड्रेस कर चुके थे, संबोधित कर चुके थे। और been constantly addressing public meetings for the past three twenty three months, और पिछले तेईस महीनों से लगातार वो पब्लिक मीटिंग्स को क्या कर रहे थे, एड्रेस कर रहे थे। And preparing for his election, अपने चुनाव की तैयारी कर रहे थे। ऐसा जनरली होता है, हम देखते हैं। तो न्यूज़पेपर है उसने क्या रिपोर्ट किया उसके बारे में। This newspaper report is about the state assembly election in Haryana in 1987। ये जो रिपोर्ट है, जो पैराग्राफ है, वो अपना उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर हरियाणा में जो असेंबली इलेक्शन हुए थे, हरियाणा के विधानसभा के जो चुनाव हुए थे उसके बारे में। The state had been ruled by a Congress party lead government since 1980 to उन्नीस सौ बयासी से लेकर के लगातार उस हरियाणा के अंदर जो गवर्नमेंट थी वो किसकी थी, कांग्रेस पार्टी की थी, लीडिंग पार्टी थी वो। Chaudhary Devilal then an opposition leader, उस समय चौधरी देवीलाल क्या थे, विपक्ष में नेता थे। लेड ए मोमेंट, उन्होंने एक आंदोलन चलाया, उसका था नेम जो था वो था न्याय युद्ध। न्याय युद्ध यानी स्ट्रगल फॉर जस्टिस, न्याय के लिए संघर्ष। तो जो न्याय युद्ध नाम से उन्होंने क्या चलाया था, एक मोमेंट चलाया था। And formed a new party, उन्होंने एक नई पार्टी बनाई, उसका नाम था लोकदल। लोकदल नाम से उन्होंने एक नई पार्टी का गठन किया था। तो देखिए, his party joined other opposition parties to form a front against Congress. Congress won the election. तो देखिए, कांग्रेस उसकी जो पार्टी थी उसके साथ में दूसरे जो पार्टीज थे वो भी क्या हो गए थे, सम्मिलित हो गए थे, क्योंकि वो क्या कर सके, कांग्रेस उस समय एक स्ट्रांग पार्टी थी तो उसके विरुद्ध एक फ्रंट तैयार वो कर सकें। तो देखिए, in the election campaign Devilal said that if his party won the election, election के अंदर देवीलाल ने कहा कि यदि उसकी पार्टी चुनाव जीत जाती है, इलेक्शन विन करती है, तो his government would waive the loans of farmers and small businessman. तो उन्होंने कहा कि उसकी जो गवर्नमेंट बनेगी वो छोटे जो व्यापारी हैं और जो किसान हैं उनके जो लोन हैं, गवर्नमेंट बैंकों से जो लोन है उनको माफ़ कर दिया जाएगा।
His, he promised that this would be the first action of his government, और उसने ये भी वादा किया कि ये उनकी सरकार का पहला कार्य होगा। सबसे पहला कार्य उसकी गवर्नमेंट यही करेगी कि किसानों के जो लोन है उनको माफ़ कर देगी, जो स्मॉल बिजनेसमैन है उनके लोन्स को माफ़ कर देगी। The people were unhappy with the existing government, जो विद्यमान सरकार थी कांग्रेस की उससे लोग नाखुश थे। They were also attracted by Devilal's promise, और देवीलाल के जो वादे थे, वादा था, उससे भी जो जनता थी वो अट्रैक्ट हुई, आकर्षित हुई। So when election were held, इसलिए जब चुनाव आयोजित किए गए तो held they voted overwhelmingly in favour of Lok Dal and its allies, तो उन्होंने अत्यधिक मात्रा में वोटिंग की लोकदल के समर्थन में या उसकी जो मित्र पार्टीज थी उनके साथ, उनके समर्थन में लोगों ने अच्छी वोटिंग की। Lok Dal and its partners won 76 out of 90 seats in the state assembly. Haryana की स्टेट असेंबली में 90 जो सीटें थी उसमें से 76 सीटें, 76 जो सीटें थी वो लोकदल और उसके जो मित्र थे उन्होंने जीती थी। Lok Dal alone won 60 seats, अकेले लोकदल ने 60 सीटें थी वो जीती, बाकी जो 16 थी वो उसके जो मित्र पार्टीज उसके साथ में जुड़ी थी छोटी पार्टियाँ उन्होंने जीती। Thus had a clear majority in the assembly, इसलिए असेंबली के अंदर उन्हें स्पष्ट बहुमत मिला। The Congress could win only 5 seats, Congress को केवल कितनी सीटें मिली? 5 सीटें मिली। ये 4 सीट ही होना चाहिए, 76 तो उनकी हो गई और 4 सीट्स उनकी थी। Once the election result were announced, जैसे इलेक्शन का रिजल्ट अनाउंस्ड हुआ, the sitting chief minister resign, जो उस समय जो चीफ मिनिस्टर था उन्होंने रिजाइन किया, पदत्याग किया पोस्ट से। The newly elected member of legislative assemblies, जो एम एल एज थे लेजिस्लेटिव, लेजिस्लेटिव असेंबली के जो मेंबर थे ऑफ लोकदल के जो थे, choose Devilal as their leader, उन्होंने देवीलाल को अपना नेता चुन लिया, एमएलए ने जो एमएलए बने थे उन्होंने। The governor invited Devilal to be the new chief minister, नए चीफ मिनिस्टर के रूप में राज्यपाल ने देवीलाल को इनवाइट किया। 3 days after the election result were declared he became the chief minister. जैसे चुनाव का रिजल्ट आया उसके 3 दिन बाद में देवीलाल क्या बन गया, चीफ मिनिस्टर बन गया। As soon as he become the chief minister, जैसे ही वो चीफ मिनिस्टर बना, Government issued a government order, उन्होंने गवर्नमेंट आदेश निकाला, waiving the outstanding loans small farmers, agricultural labourers and small business. तो उसका जो पहला वादा था लोन को माफ़ करने का, उसका आदेश उन्होंने निकाल दिया। His party ruled the state for five four years, उसकी पार्टी ने चार वर्ष तक वहाँ पर शासन किया। The next election were held, फिर चुनाव हुए 1991 के अंदर, उन्नीस सौ इक्यानवे में। बस this but this time his party did not win popular support, लेकिन इस समय उसकी पार्टी को पूरा समर्थन नहीं मिला। The Congress won the election, दोबारा कांग्रेस ने चुनाव जीता एंड फॉर्म द गवर्नमेंट, और फिर उन्होंने अपनी सरकार बनाई। तो ये डेमोक्रेसी के अंदर ये होता है, अलग अलग कंट्रीज में एक कुछ निश्चित वर्षों के अंतराल में चुनाव होते रहते हैं, नई नई पार्टियां अपनी सरकार बनाती रहती हैं। अब देखिए कि हमें इलेक्शन की आवश्यकता क्यों है, why do we need election, हमें इलेक्शन की क्यों आवश्यकता है। Elections take place regularly in any democracy, प्रत्येक डेमोक्रेसी में नियमित अंतराल के बाद इलेक्शन किए होते हैं, चुनाव होते हैं। There are more than 100 countries in the world in which election take place to choose people's representative. पूरे वर्ल्ड के अंदर लगभग 100 से ज़्यादा देश ऐसे हैं जहां पर अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनने के लिए, अपने प्रतिनिधि को चुनने के लिए लोगों को लो, इलेक्शन करवाए जाते हैं। A rule of the people is possible without any election if all the people can sit together. क्या बिना इलेक्शन के रूल ऑफ पीपल संभव हो सकता है? क्या सभी लोग एक साथ प्रतिदिन बैठ सकते हैं and take all the decision, क्या डिसीजन ले सकते हैं? भारत की इतनी बड़ी आबादी है, क्या पूरी आबादी एक साथ बैठ करके कोई डिसीजन ले सकती है? नहीं ले सकती। This is not possible in any large community. किसी भी बड़े देश में, किसी भी बड़े समुदाय में ऐसा संभव नहीं है। Nor it is possible for everyone to have the time, नहीं प्रत्येक के पास में क्या ऐसा टाइम है, न प्रत्येक के पास में प्रतिदिन समय होता है डिसीजन लेने के लिए। Knowledge to take decision on all matter, सभी को इतना ज्ञान भी नहीं होता कि वो सभी मामलों पर डिसीजन ले सके। Therefore in most democracies people rule through their representative, इसलिए अधिकांश जो डेमोक्रेसी हैं, लोकतंत्र हैं, गणतंत्र हैं, वहाँ पर लोग अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से ही शासन करते हैं। थैंक्स स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वीडियो में हम इसका नेक्स्ट जो पार्ट है वो पढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट्स है उसका अध्ययन करेंगे। थैंक्स।